सीतापुर विधान सभा से बिजबी प्रत्याशी राम कुमार टोपो अपने जाती प्रमाण पत्र को लेकर विवादों में घिरते नसर आ रहे हैं। दरसल राम कुमार टोपो नोए पर फर्जी जाती प्रमाण पत्र बनवाने के गंफीर आरोप लगे हैं। रामकुमार टोपो के फर्जी जाती प्रमान पत्र बनवाने की आशंका को लेकर हाई कोट में याचिका दायर की थी, ये याचिका लखंपूर ब्लॉक के ग्राम, धोटा के सरा, निवासी, बहारी लाल, तिर्की के ओर से दायर की गई थी, वहीं मामले में हाई कोट में रामकुमार टोपो जो सितापूर से निर्वाचन के लिए अभ्यार्थी नियुक्त हुए हैं, लेकिन उनकी जाती पे संदिक देता है, जाती का जांच होना है, जिसका मान्य नियाले हाई कोट में आदेश कर दिया है, राइगड कलेक्टर महोदे जी कूँ. मेरे पेटिशनर का मुखे ग्राउंड ये था, कि जो नियम दो है और नियम तीन है, उसके अनुसार ग्राम सभा निर्धारित कर सकती है कि किसी आवेदक का जाती क्या है, परतु ग्राम सभा जाम बहार ने जो रिजोलूशन पास किया, उसमें उन्होंने कहीं ये नहीं कहा कि राम कुमार टुपो जी का जाती क्या है, वो कौन से जाती से बिलॉंग करते हैं, ग्राम सभा ने सिर्फ ये कहा है, कि उनको जाती प्रमान पत्र दिया जाए, तो आज सुनवाई में ये हुआ कि मानिय नियले ने गंबिरता से सुनते हुए उस विशे को फाइनली डिस् लेश्टिक लेवल चानबीन समीति से जाच कराया जाए।